Hello friends, welcome to study for civil services. दोस्तों, आज हम बात करेंगे सिविल सेवा परीक्षा में प्रथम प्रयास में सफल ना होने के 10 प्रमुख कारण। दोस्तों, सबसे पहले मैं ये आपको बताना चाहूँगी कि आईएएस की जो परीक्षा होती है, कोई ये बैंकिंग या एसएससी से रिलेटेड एग्जाम नहीं है, ये एक हाई लेवल परीक्षा है। दोस्तों, इनके सवाल अच्छे अच्छों की छुट्टी कर देते हैं। आपने लाख तैयारी की हो, चाहे आपने 24 घंटे पढ़ाई की हो, पर जब आप एग्जाम देने जाते हैं ना, तब सब नील हो जाता है, क्योंकि एक डर होता है, एक नर्वसनेस होती है उस टाइम। दोस्तों, कैट या जो अन्य एग्जाम होते हैं एमबीए परीक्षा में, लोग जनरल नॉलेज के सवाल सही कर लेते हैं, लेकिन जो ये परीक्षा होती है इसमें ऐसा नहीं है। दोस्तों, इसलिए आपकी मंजिल चाहे टेढ़ी मेढ़ी है और ना ही इसका कोई शॉर्टकट है। हम अपनी मंजिल तभी पूरी कर पाएँगे जब हम स्वयं में ये दृढ़ संकल्प करें कि हम किसी भी बाहरी नकारात्मक शक्तियों को अपने आसपास भी नहीं फटकने देंगे और दिन रात एक करके अपने लक्ष्य की ओर बढ़ेंगे। दोस्तों, वैसे आईएएस की जो परीक्षा होती है उसके लिए एक साल पर्याप्त माना जाता है। वैसे ये विद्यार्थी की क्षमता पर निर्भर करता है, किसी के लिए छह महीने की पढ़ाई भी काफी है और किसी के लिए दो साल की भी पढ़ाई काफी नहीं है। पर दोस्तों, इसमें निराश होने की जरूरत नहीं है। आप अपनी क्षमता को बढ़ाएँ और घटाएँ, स्टूडेंट के ऊपर निर्भर करता है कि वो अपनी क्षमता या को कैसे बढ़ा सकता है या कैसे घटा सकता है। अगर आप दोस्तों ठान लें कि आपको रोजाना छह घंटे की पढ़ाई करनी है, चाहे वो कैसे भी करनी है, तो सफलता झक मार के आपके पास आएगी। पर हाँ, ये नहीं कि छह घंटे बस बोला है हमने तो आप वहाँ बैठ गए आप पढ़ने के लिए, कि आपने लक्ष्य निर्धारित कर लिया कि नहीं छह घंटे तो मुझे बैठना है, चाहे आपका मन पढ़ाई में लग रहा हो या ना लग रहा हो। तो दोस्तों, ये नहीं करना है। आप एक दिन ऐसे बैठेंगे, दो दिन बैठेंगे ऐसे, मगर तीसरे दिन आते आते कुछ ऐसा होगा कि आप फिर वापस वहीं पर चले जाएँगे जहाँ पहले थे, सब छूट जाएगा। कभी एफबी पे आप बिजी हो जाएँगे, कभी किसी फ्रेंड का फोन आया कि अबे यार चलो यार आज पढ़ाई का मूड नहीं है, कल पढ़ लेना यार, ठीक है यार रोज तो इतना पढ़ते हो। या कभी पापा ने डांट दिया, या कभी किसी और चीज में उदास हो गए, कभी किसी ने ताना मार दिया कि यार अभी तक तुम पढ़ाई कर रहे हो और तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हुआ। तो दोस्तों, ये जो बहुत सारी चीजें हैं ये आपको फेस करनी पड़ती होंगी। दोस्तों, आप अपना लक्ष्य एक तरीके से ऐसा रखिए कि घोड़े, जैसे आपने देखा घोड़ा गाड़ी, उस तरीके से मैंने कहीं पढ़ा था, कि अपना लक्ष्य घोड़े घोड़े गाड़ी की तरह रखो। घोड़े, जब घोड़ा गाड़ी टमटम चलाता है, मतलब जो एक आपने देखा होगा उसे टमटम भी कहते हैं कई जगह और कहीं बग्घी भी कहते हैं, तो घोड़े की आँख में दोस्तों पट्टी बांधी जाती है, आँखों के अगल बगल चमड़े की पट्टी लगा दी जाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि वह सीधा देख पाए, चलते वक्त उसके बगल में होने वाली जो सड़क की गतिविधियाँ हैं उस पर उसका ध्यान ना जाए, वह सिर्फ सीधा देखकर अपने लक्ष्य की ओर चले। ऐसा विद्यार्थी जीवन में होना चाहिए। आप अपने अगल बगल की गतिविधियों पर ध्यान मत दें कि क्या कौन बोल रहा है, क्या आपके बारे में क्या कौन विचार रखता है, क्या कोई कमेंट पास करता है, कुछ मत ध्यान दो। बस आपको लक्ष्य क्या रखना है आपको कि आपको civil services में अपना एग्जाम प्रयास सफल करके दिखाना है। दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया कि ये जो परीक्षा है ये कोई एसएससी या बैंकिंग की परीक्षा नहीं कि आप जल्दी ही निकल गए। और एक बात मैं बता दूँ, अगर आप सफल हो जाएँगे ना तो वही लोग जो आप पे कमेंट पास करते हैं ना, आपको बधाई भी देंगे और दूसरों को कहते फिरेंगे कि देखिए ये मेरे घर का लड़का है या ये मेरे घर की लड़की है जिसने आईएएस मतलब क्लियर कर लिया है। और चाहे वो अंदर ही अंदर कितना भी आपसे मतलब परेशान वो हों, कुढ़ रहे हों या जलन की भावना हो, पर एक उनका भी आपके स्टेटस से उनका स्टेटस ऊँचा हो जाएगा। तो आइए जानते हैं दस सबसे प्रमुख कारण जो हम आपके साथ बांटने जा रहे हैं। निरंतरता और स्थिरता का अभाव। दोस्तों ये जरूरी नहीं है कि आप रोजाना 10 से 12 घंटे का अध्ययन करें। जैसा कि मैंने बताया कि आप अगर 4 से 5 या आप 6 घंटे भी का भी वो समय सोच लें कि हमें 6 घंटे पर्याप्त देने हैं इसमें, तो आप निकाल लेंगे। ऐसा कोई बहुत बड़ी भी चीज नहीं, क्योंकि बहुत सारे लोग निकालते हैं। तो अगर आप 6 घंटे की पढ़ाई करेंगे तो आप इस टेढ़े मेढ़े सफर को सरलता से पार कर सकेंगे, क्योंकि सबका मोटिवेशन लेवल अलग-अलग होता है दोस्तों। प्रीलिम्स की परीक्षा में बेतरतीब ढंग से विकल्प मत चुनिए। दोस्तों प्रीलिम्स के पेपर को टिक करते समय उन्हीं उत्तरों को चुनें जिनके बारे में आप जानते हो। मान्यताओं पे चलने से आपका नुकसान ही होगा कि मतलब ये अगर टिक कर लेंगे तो ठीक है, जो आपको मतलब जिसमें आपको लगे कि हाँ मैं ये आंसर उन्हीं उत्तर को टिक करिए जिनके बारे में आप जानते हो। मात्रात्मक कौशल में कमजोरी। दोस्तों अक्सर ये पाया जाता है कि अभ्यर्थी सी सैट जो पेपर होता है, पेपर वन होता है, पे ही अपना सारा फोकस करता है, मतलब केंद्रित उस पर ध्यान उसी में होता है उसका केंद्रित। पर जो सी सैट जो पेपर होता है उस पर उसका कोई ध्यान नहीं होता, कोई फोकस नहीं होता, और नतीजा ये भुगतना पड़ता है उन स्टूडेंट्स को कि अगर वो रोजाना उस सी सैट टू वाले पेपर पे ज्यादा ध्यान दे देते, थोड़ा सा मतलब दो तीन घंटे दे देते तो अभ्यास कर लेते तो शायद वो और अच्छा रिजल्ट ला सकते थे।
पढ़ाई के दौरान ब्रेक ना लेना। दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि हम सोचते हैं कि नहीं ये पढ़ लें, थोड़ी देर बाद जाएँगे, थोड़ी देर, और थोड़ी देर बाद बाद कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा सर फटने लगता है पढ़ाई कर करके, और ना हमें जो हम समझ रहे हैं ना वो हमें समझ में आता है, और ना हम जहाँ जाने का सोच रहे थे या हम सोच रहे हैं कि कुछ भी मतलब दिमाग नहीं लगता है किसी चीज में। लंबे समय तक पढ़ना अच्छी बात है, लेकिन आपको थोड़ा बीच-बीच में ब्रेक लेना चाहिए, क्योंकि असल में हमारा दिमाग 45 मिनट से ज्यादा ढंग से ध्यान केंद्रित नहीं कर पाता है। आपने देखा भी होगा कि स्कूल और विश्व मतलब कहीं भी कहीं भी यूनिवर्सिटीज में भी 45 मिनट के ही पीरियड होते हैं, व्याख्यान होते हैं। तो अगर आप लंबे सत्र के लिए बैठे हैं तो बीच में 10 से 15 मिनट का ब्रेक जरूर ले लें, कि थोड़ा इधर उधर टहल के आ जाएं, छत पे टहल आएं, या फिर दुकान चले जाएं, कोई टॉफी ही लाने के लिए भले ही चले जाएं, पर जाएं। मिजाज और व्याकुलता प्रबंधन करने में सक्षम नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि गहन अध्ययन सत्र के बाद जब हम छोटा ब्रेक लेते हैं तो कभी-कभी वो बड़ा हो जाता है। मतलब होता है कि हम दुकान 5 मिनट के लिए गए हैं और वहां पे दोस्त मिल गए, फ्रेंड्स मिल गए, तो हम काफी वहीं पे व्यतीत कर दिया हमने टाइम, तो वो 10 मिनट का टाइम आपका 2 घंटे हो जाता है। तो ये मत करिए देखो, लेकिन ऐसे समय में आपको अनुशासित और संतुलित रहने की जरूरत है। जब भी आपका मन पढ़ाई से ऊब जाए तो कुछ ऐसा करें जो आपको अच्छा लगता हो, ये आपको संतुष्टि और खुशी दोनों प्रदान करेगा। आत्मनिरीक्षण का अभाव। दोस्तों आपकी जो समस्याएं और कमजोरियों को आपसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता है। हमारे अंदर क्या कमजोरी है, क्या प्लस पॉइंट है, हम नहीं, मतलब दूसरा नहीं जानता, हम ही जानते हैं उसको। तो आप इससे खुद से ही सुलझाने का प्रयास करें। आप अपनी अंदर झांक के देखना है, बाकी रास्ता आपने आप ही बन जाएगा। मतलब आपको अपनी कमियां खुद कि अगर आपका ये जो, जो भी एग्जाम आप दे रहे हैं civil services का क्यों नहीं हो रहा है, आप अपनी पहले अपने अंदर की कमियां खुद समझें। किस चीज में आपके कौन सा सब्जेक्ट आप को नहीं समझ में आ रहा है, आप पहले खुद उसका आत्मनिरीक्षण, मैंने बोला ना जैसे कि आत्मनिरीक्षण का अभाव, तो पहले आपकी अपनी समस्याओं और कमजोरियों को आपसे बेहतर दोस्तों कोई नहीं जानता, ये हमेशा आप समझ के रखिए। हर जगह से विशेषज्ञ की सलाह लेना। दोस्तों ये समस्या अधिकांश उम्मीदवारों में पाया जाता है कि आपको कोई एक रणनीति चुन लेना लेनी ही है जिस पे लगे कि आप चल सकते हैं, बस उसी को पकड़ लें। फिर ऐसा ना हो कि बीच रास्ते में उसे छोड़ दिया जाए, कोई नया तरीका ढूंढ लिया। ऐसा करने से ना सिर्फ आपका समय ही बर्बाद होता है बल्कि आप मंजिल तक भी नहीं पहुंच पाते हैं। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल मत करिए। जो आपको मतलब सलाह सबसे लीजिए, पर देखिए कि आपके लिए क्या सही है। दोस्तों कई बार क्या होता है कि प्री की तो तैयारी अच्छे से हो जाती है पर मेंस की नहीं होती। जवाब लेखन का अभ्यास नहीं करना, मतलब मेंस में ना सिर्फ आपको लिखना है बल्कि अच्छा भी लिखना है। ये नहीं कि आपको लिखना है वहां पे, पर क्या आप लिख रहे हैं उसमें जो वो कॉपी आपकी चेक कर रहा है उसको वो चीज़ अच्छी लग रही है कि नहीं अच्छी लग रही है, जिसके लिए आपको रोजाना इस, इसकी प्रयास करने की जरूरत है कि संतुलित उत्तर लिखने की कला निरंतर अभ्यास से ही मिल पाती है। तो इसलिए डेली पाँच दस मिनट ही चाहे आप थोड़ा बहुत लिखें, पर लिखें। दोस्तों कई छात्रों का होता है कि उनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है। दोस्तों लक्ष्य की प्राप्ति के लिए वे कैसे आगे बढ़े? हमारे नसीब में हर कुछ नहीं होता है दोस्तों। आप देखिए हर किसी के नसीब में कुछ ना कुछ चीजें होती कि नहीं होती हैं। किसी के पास किताब खरीदने के पैसे नहीं होते, हजारों की किताबें वह खरीद सकता है, मगर दुर्भाग्य यह है कि उन्हें पढ़ने का उसके पास समय ही नहीं है। किन्हीं को एक किताब खरीदने के लिए सौ बार सोचना पड़ता है, पुरानी किताबें किसी को खरीद के बेचकर उन्हें नई किताबें लेनी पड़ती हैं। पर सोचिए आपके पास सिर्फ पैसे नहीं है, किन्हीं किन्हीं के पास लिखने के लिए हाथ भी नहीं होते हैं और किन्हीं की आँखें कमजोर होती हैं। तो दोस्तों सबके पास दिक्कतें हैं, आप गरीब हैं अमीर हैं, फर्क तो पड़ता है पर उतना नहीं जितना हम सोच लेते हैं। किताबें उधार भी ली जा सकती हैं, पुरानी किताबों को भी कम दामों में खरीदा जा सकता है। प्रोफाइल के बारे में सुरक्षा, असल में प्रीलिम्स और मेंस को क्लियर करने के बाद अपने आप अपने आपने आपको साबित कर दिया है, तो प्रोफाइल के बारे में सोचना आप क्या फायदा है कि आपने बीए किया है। दोस्तों जैसा मैं आपको बता रही थी कि प्रोफाइल के बारे में असुरक्षा, असल में दोस्तों प्रीलिम्स और मेंस को क्लियर करने के बाद आपने जो आपको साबित कर दिया है कि आप इतने मतलब इस लेवल पे आ गए हैं कि आप मेंस को क्लियर कर चुके हैं यार, तो प्रोफाइल के बारे में कि आपने बीए किया है कि बीएससी किया है, ये आपको सोचने की जरूरत नहीं है। इससे सोचने का क्या फायदा है यार, आपने मेंस क्लियर किया है, वो आपका अतीत था, तो उसके लिए परेशान होना फिजूल ही और चिंता करना ही है। तो प्रोफाइल के बारे में असुरक्षा जो है आपकी, उसको हटाइए। दोस्तों कुछ लोग कहते हैं कि अभी मैं इस उसमें नया खिलाड़ी हूँ। दोस्तों पहले आप अपने सिलेबस को ध्यान से देखिए, फिर पिछले साल आए सवालों को देखिए, उन पर दोस्तों आप रिसर्च करिए कि ये भी एक अभ्यास है। धीरे धीरे आप यूपीएससी या यूपीपीसीएस या जेपीएससी या जो भी एग्जाम दे रहे हैं, आप उन सवालों के पैटर्न को अच्छी तरह समझने लगेंगे और आपको पता लग जाएगा कि यूपीएससी या जिस जितनी भी परीक्षाएँ ये civil services से रिलेटेड हैं, इसमें कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों सब और मैंने आपको जैसे बताया कि लेखन का बहुत ही इसमें इंपॉर्टेंट रोल है, आपको पढ़ने के साथ साथ लिखने का भी अभ्यास करते रहना चाहिए, क्योंकि लेखन के क्षेत्र में जब आप अपना हाथ नहीं खुलेगा आप मेंस में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाओगे। और किसी भी टॉपिक को संक्षेप में लिखने का रोज अभ्यास करें। यदि आपकी लेखन शैली को कोई जाँच करने वाला व्या, या व्याकरण चेक करने वाला हो तो सोने पर सुहागा हो जाएगा। दोस्तों परिवार और दोस्तों से समर्थन नहीं मिलना, यह भी बहुत मतलब बड़ी समस्या है।
जिसके लिए आप संघर्ष के अलावा कुछ नहीं कर सकते हैं। सभी उम्मीद जो उम्मीदवार हैं उनकी आर्थिक परिस्थिति एक समान नहीं होती है, सभी को एक समान माहौल भी नहीं मिलता है, जैसा मैंने आपको भी बताया था कि कभी-कभी किसी के पास किताब खरीदने के पैसे नहीं होते हैं, कभी किसी के पास कोई दिक्कत होती है। दोस्तों आप ये सोचिए कि उन लोगों का क्या हाल होता होगा जो एग्जाम देते होंगे, जिनके पास आँखें नहीं हैं, जिनके पास पैर नहीं है, तब भी वो एग्जाम देते हैं, लिखने के हाथ नहीं है, तो वो लोग भी एग्जाम देते हैं। वो कैसे? कठोर परिश्रम और अपने अपने आत्म अपने आत्म मतलब उसमें करते हैं वो अपनी आ, उनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस होता है कि वो उस कॉन्फिडेंस के बलबूते उस शिखर तक मतलब उस चीज के लिए पहुँच जाते हैं। सोचिए, और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने फर्स्ट पोजीशन जिन्होंने मतलब पाई है इस चीज में। तो दोस्तों ये कोई रीजन नहीं होता है कि आपके पास आपको माहौल नहीं मिला, आपकी परिस्थिति नहीं अच्छी है, आर्थिक परिस्थिति नहीं अच्छी है, कुछ नहीं होता है। जब एक बार आप उस जगह पहुँच जाते हो ना, जब आप इन सब चीजों से ऊपर उठ जाते हो, तो कुछ नहीं, बस आपका यही होता है कि देखिए ये बच्चा मेंस क्लियर कर गया या ये इनका लड़का है, ये लोग कहते हैं, तब आपकी परिस्थिति कोई नहीं कहता है। तो ये जरूरी हो जाता है कि आप अपने आप को मानसिक रूप से तैयार कर लें और आने वाली परिस्थितियों का डट कर सामना करें। दोस्तों हमने इस लेख में उन परेशानियों का जिक्र किया है जो इस बार के अधिकतर सफल उम्मीदवारों ने अपनी तैयारी के दौरान महसूस किया था। दोस्तों इसको आप सुनने के बाद या पढ़ने के बाद आप समझ सकते हैं कि आप कहाँ गलती कर रहे हैं और कैसे उसमें सुधार किया जा सकता है। अगर आपको ये अच्छा लगे तो लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों कई लोगों का ये होता है कि मैं लगातार फेल हो रहा हूँ और मैं टूट चुका हूँ। दोस्तों फेल अगर हो भी रहे हैं आप, तो ये फेल मिलने से मतलब विफलता मिलने से टूटना, सफलता ना मिलने से टूटना स्वाभाविक है। अगर हम किसी चीज में पासा, पास नहीं कर पाते हैं तो हम परेशान हो जाते हैं, हम टूट जाते हैं। विफलता परेशानी ही करती है और अंदर से विचलित भी करते हैं। पर अब तो आपके पास अटेम्प्ट्स भी कई सारे हैं। जरूरी नहीं है कि कोई पहली या दूसरी बार में ही सफलता प्राप्त कर ले, क्योंकि हमारे जीवन में भाग का भी रोल होता है। किस्मत बहुत बड़ी चीज होती है दोस्तों। आपने कई बार देखा होगा कि आपका दिन कभी-कभी जरूरत से ज्यादा अच्छा होता है और कभी-कभी होता है कि आप सोचते हैं कि नहीं आज हमारा दिन अच्छा गुजरेगा और पता नहीं बर्बाद हो जाता है वो दिन। दोस्तों जिस दिन कुछ खराब होना होता है उस दिन सब कुछ लगातार खराब ही होता है। तो हिम्मत मत हारिए और कभी-कभी गुच्छे की आखिरी चाबी भी ताला खोल देती है, इसलिए डटे रहिए। तो अगर आपको दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और हमने इसी उम्मीद से बनाया ये वीडियो कि शायद आपको कुछ मोटिवेशन हम दे पाएं इस वीडियो के थ्रू। Okay, bye bye.